मार्केट में 900 से 1200 रुपये किलो मिलने वाला आमचूर आप घर पे बस 50 से 100 रुपये में बना के तैयार कर सकते हो। तो बहुत ही आसानी से और ढेर सारा एकदम प्योर हाइजेनिक आमचूर आप घर पे बना के तैयार कीजिए और इसे आप साल भर तक स्टोर करके रख सकते हो। तो यहाँ मैंने ले लिए हैं कच्चे आम। ये मैंने करीबन डेढ़ किलो कच्चे आम लिए हैं। तो ये मैंने तोतापुरी कच्चा आम लिया है। आप कोई से भी वैरायटी के कच्चे आम को ले लीजिए। आम को धो के अच्छे से साफ़ कर लीजिए और इसके ऊपर बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। अब इसके ऊपर के हिस्से को काट के हमें इसको पील कर लेना है। तो पीलर की मदद से या फिर नाइफ से आप इसके छिलके जो है वो सारे छील लीजिए। बाज़ार के Aamchur powder में क्या होता है कि उसमें छिलके के साथ वो बनाते हैं और बहुत सारे प्रिजर्वेटिव भी ऐड करते हैं, बट घर पे आप इसको एकदम शुद्ध तरीके से बना सकते हो। तो सारे आम के देखिए हमें इसी तरीके से पहले छिलके छील लेने हैं। उसके बाद आप इसको पीलर की मदद से पतले पतले स्लाइसेस कर लीजिए, नाइफ़ की मदद से, या फिर आप एक पोटैटो स्लाइसर ले लीजिए जिससे हम चिप्स काटते हैं ना, उस स्लाइसर से हम इसको इस तरीके से कट करेंगे जैसा मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। तो इस तरह से पतले पतले स्लाइस करने से ये बहुत ही जल्दी सूख जाता है, बस एक दिन में सूख के तैयार हो जाएगा। और इसको बनाने में कोई मेहनत, कोई झंझट नहीं है दोस्तों। आप फटाफट इस तरीके से स्लाइस कीजिए। सारे हम कच्चे आम को ऐसे ही स्लाइस करके तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम इसको कपड़े के ऊपर फैलाकर सूखने के लिए रखेंगे। तो मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, इसके ऊपर हम ये सारे स्लाइस किए हुए कच्चे आमों को इसके ऊपर डालकर फैला देना है। तो अच्छे से इसको फैला दीजिए और आप इसको पंखे की हवा में भी सुखा सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप इसको धूप में सुखाओ। अगर आप तेज़ धूप में सुखाओगे तो ये काले भी पड़ जाते हैं। तो मैं इसको पंखे की हवा में ही सूखने के लिए रख रही हूँ। तो एक दिन हो गए हैं और हमारा जो आमचूर है वो देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से सूख के तैयार हो गया है। अभी काफ़ी गर्मी पड़ रही है तो ये पंखे की हवा में भी सूख जाता है। आप इसको स्टोर करने से पहले बस आधे से एक घंटे की धूप दिखा दीजिएगा। तो अब आप चाहें तो इस आमचूर को ऐसे भी यूज कर सकते हैं, पर हम इससे आज पाउडर बना के तैयार करेंगे। तो Aamchur powder घरों घरों में हर रेसिपी में लगभग काम आता ही है, चाहे अचार बनाना हो या फिर कोई सब्ज़ी में ऐड करना हो। तो इस सूखे हुए आमचूर को हम एक ग्राइंडर जार में डालेंगे और एकदम फाइन पाउडर बना के इसका तैयार कर लेंगे। तो बस चुटकियों में ये पीस के तैयार हो जाता है। तो मैंने ये डेढ़ किलो कच्चे आमों का बनाया था और लगभग ये हमारा 400 से 500 ग्राम Aamchur powder बनके तैयार हुआ है। अब इस तैयार Aamchur powder को आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के स्टोर करके रख लीजिए और इसको आप साल भर तक अचार बनाने के लिए, सब्जी वगैरह में या फिर आमचूर की चटनी बनाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैं आपको बाज़ार के पैकेट का दिखाती हूँ। ये ड्राई मैंगो पाउडर आमचूर जो आता है पचास ग्राम करीबन पचास रुपये का मिलता है ये, पर घर में हमने बस सौ रुपये में ये हज़ार रुपये किलो मिलने वाली चीज़ बना के तैयार कर ली है। तो आप सब भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको ये घर पे आमचूर बनाने की रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप अपने फीडबैक के तौर पे मुझे एक से लेके दस के बीच में नंबर दे सकते हैं। और दोस्तों, ये ज़रूरी उपयोगी रेसिपी आप अपने दोस्तों घर वालों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं आप सबसे एक और नई और लाजवाब सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।